दोस्तों, आजकल मोबाइल फ़ोन्स में किसी भी गेम्स को खेलने के टाइम हम एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम फेस करते हैं और वो है एड्स। यानी कि जब भी किसी भी गेम को हम खेलते हैं तब उस गेम के अंदर आपको एड्स दिखाएगा, ये एक कॉमन इशू है। अब क्या होता है ना कि गेम्स के अंदर हमें चेस्ट वगैरह या फिर गोल्स वगैरह ये सब वगैरह परचेस करना पड़ता है, या फिर कोई भी फ्री चेस्ट को ओपन करने के टाइम हमें एड्स दिखाया जाता है। देखिए दोस्तों, जब तक कोई भी चीज़ एक लिमिट में रहता है तब उस चीज़ की एक वैल्यू रहता है, यानी कि मार्केटिंग भी बहुत ही अच्छे तरीके से होता है और लोग उसको पसंद भी करते हैं। लेकिन ये जो एड्स है ना, ये बहुत ही ज़्यादा हो गया है आजकल। यूट्यूब में बहुत सारा एड्स हमें दिखाया जाता है, गेम्स के अंदर, इंटरनेट के अंदर, यानी कि वेबसाइट्स के अंदर, यानी कि सारी जगह पर एड्स हमें दिखाया जाता है। तो ये जो प्रॉब्लम है ना, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो इस वीडियो में मैं इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, यानी कि आखिर आप किस तरह से गेम्स के अंदर, किसी भी android games के अंदर आप जो एड्स ना उसको रिमूव कर सकते हो। फ्री एक ऑफिशियल मेथड है जिससे कि आप ये जो झंझट है ना, इससे आप मुक्त हो सकते हो। तो मेक श्योर कि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब की है और जो बेल आइकन है ना उसको ज़रूर प्रेस कर ली है और जो लाइक बटन है ना उसको ज़रूर दबा दी है। देखिए, इस वीडियो को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले ये देखेंगे कि किस तरह से किसी भी गेम से एड्स को हम रिमूव कर सकते हैं। सभी गेम्स के अंदर से आप एड्स को रिमूव कर सकते हो। और जो दूसरा पार्ट है ना, इसमें हम जानेंगे कि आखिर DNS होता क्या है, किस तरह से काम करता है। यानी कि बेसिकली ये वीडियो DNS के ऊपर डिपेंडेंट है। एंड जो गेम्स के अंदर जो एड्स होता है ना, उसको भी आप कैसे रिमूव कर सकते हो, इसके ऊपर भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। किसी भी गेम से अगर आप एड्स को हटाना चाहते हो तो सिंपली इस मेथड को फॉलो कर लो, जो एड्स है ना उस गेम से हट जाएगा फुल्ली, मैं आपको श्योरिटी दे देता हूँ। बेसिकली आपको जाना है आपकी फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर एंड सर्च करना है DNS। ओके, जो सर्च पर होता है ना, जो सेटिंग्स के अंदर, फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर, वहाँ पे आपको लिखना है DNS या फिर नेटवर्क एंड इंटरनेट, इस तरह की सेटिंग्स के अंदर आपको जो DNS है ना वो फीचर देखने के लिए मिल जाएगा आपकी फ़ोन में। आपके पास कोई सा भी फ़ोन हो, जो फीचर है ना वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो बेसिकली जो DNS है ना, वहाँ पे आपको एक DNS ऐड करना है, एक DNS सर्वर आपको ऐड करना है। बाय डिफॉल्ट ये ऑफ रहेगा, लेकिन आपको मैनुअल इसको ऐड करना होगा। आपको DNS एड्रेस में लिखना है dns.adguard.com। इसको लिखने के बाद आपको ओके कर देना है, यानी कि आपको इसे सेव कर देना है। तो उसके बाद जो गेम्स है ना, उससे आपकी जो एड्स है ना वो रिमूव हो जाएगा, यानी कि गेम्स के अंदर जो एड्स होता है ना वो सभी एड्स रिमूव हो जाएगा। बेसिकली एड्स दिखाएगा ही नहीं। तो ये जो प्रॉब्लम है ना, ये एक बेसिक प्रॉब्लम आपकी फिक्स हो जाएगा। तो चलिए वे बात करते हैं कि आखिर DNS होता क्या है, इनके दूसरा भाग में हम जानते हैं। देखिए, DNS का फुल फॉर्म होता है डोमेन नेम सिस्टम। इसकी काम क्या है? इसकी काम है किसी भी वेबसाइट को पहचानना। अब इसका मतलब क्या है, एग्जाम्पल लेते हैं जैसे कि गूगल डॉट कॉम। ये तो आप लोग जानते हो कि गूगल डॉट कॉम एक वेबसाइट है जहां से कि आप लोग बहुत सारा चीज़ें सर्च कर सकते हो, यानी कि ढूंढ सकते हो।
लेकिन ये जो गूगल डॉट कॉम है, इसकी यूनिक आईडी क्या है, यानी कि इसकी आइडेंटिटी क्या है, आखिर इसके आईपी एड्रेस क्या है, ये कहाँ से आया है, यानी कि ये किस जगह से बिलोंग करता है, इसको पहचानने के लिए हम डोमेन नेम सिस्टम या फिर DNS को यूज करते हैं। और भी एक बेसिक एग्जांपल हम लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि आपकी नाम रमेश है, तो रमेश और भी बहुत सारा लोगों की नाम है, लेकिन आपको पहचानने के लिए आपकी जो आइडेंटिटी है ना उसके डीप में जाना पड़ेगा कि आखिर आपकी जो आधार कार्ड है उसमें आपकी क्या-क्या नाम है, या फिर आपकी बर्थ सर्टिफिकेट में क्या-क्या नाम है, या फिर आपकी अगर वोटर कार्ड है, या फिर मान लीजिए कि आपके पास कोई सा भी डॉक्यूमेंट्स क्यों ना हो, तो उसमें आपकी एक यूनिक पहचान होता है। तो बेसिकली उसको पहचानने के लिए हम DNS को यूज़ करते हैं, यानी कि यहाँ पे नाम नहीं, मतलब इंसानों के नाम नहीं, वेबसाइट को पहचानने के लिए हम DNS को यूज़ करते हैं, यानी कि उस वेबसाइट को जानने के लिए हम डोमेन नेम सिस्टम को यूज़ करते हैं। ये एक बेसिक सा फंडा है। तो इसीलिए जो डोमेन नेम सिस्टम है ना वो वेबसाइट को समझता है एंड उसके बाद उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं उसको भी देख सकता है। तो जो चीज़ उसको देख सकता है वो चीज़ उसकी कुछ-कुछ पार्ट्स को भी हाइड कर सकता है, यानी कि एक बात में अगर मैं आपको क्लियर कर दूं कि उसकी कुछ-कुछ पार्ट्स को भी वो ब्लॉक कर सकता है। तो यही काम ये जो DNS एड्रेस है ना वो करेगा, जो D N S dot AdGuard dot com जो DNS address है वो कर देगा। इससे क्या होगा, जो एड्स है ना वो आपके फ़ोन से रिमूव हो जाएगा फुल्ली। तो आई होप कि आप लोग समझ चुके हो कि आखिर DNS एड्रेस क्या होता है और किस तरह से हम DNS के जरिए गेम्स के अंदर जो एड्स होता है ना उसको हम कैसे परमानेंटली रिमूव कर सकते हैं या फिर ब्लॉक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना एंड मेरे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।